नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक होगा एक और figure of speech जिसका नाम है Litotes. दोस्तों समझते हैं पहले इसके ओरिजिन को कि ये कहाँ से आया है। The word litotes is of Greek origin meaning simple and is derived from the word litos meaning plain, small और स्मूथ। दोस्तों ये वर्ड जो आया है Litotes वो ग्रीक लैंग्वेज से आया है और किस शब्द से इसको लिया गया है, लाइटो लाइटोस वर्ड से इसको लिया गया है जिसका मतलब है प्लेन, स्मॉल और स्मूथ। ये तो था दोस्तों इसका ओरिजिन। अब समझते हैं इसकी Definition को। इसकी Definition है दोस्तों, litotes is a figure of speech in which a negative statement is used to emphasize a positive sentence. इसका मतलब है दोस्तों Litotes वर्ड का, last litotes figure of speech का हम इस्तेमाल किसी पॉजिटिव मीनिंग की चीजों के लिए ही करते हैं, लेकिन इस्तेमाल तो हम इसे करते हैं नेगेटिव स्टेटमेंट के साथ, नेगेटिव वर्ड्स, नेगेटिव सेंटेंस के साथ इसका इस्तेमाल हम करते हैं। ऐसा हम क्यों करते हैं? क्योंकि जो भी कोई पॉजिटिव चीज है उसको एम्फेसाइज करने के लिए, उस पर जोर डालने के लिए हम नेगेटिव वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं। हम इसे आगे चल के दोस्तों एग्जाम्पल से समझेंगे। इस, इसके यूज में हमें देखने के लिए क्या मिलेगा, नो नोट के इस्तेमाल हमें मिलेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया ही था कि इसमें हम निगेटिव स्टेटमेंट देते हैं तो उसके लिए हमें इन वर्ड का इस्तेमाल करना पड़ता है। दोस्तों ये देखिए Hyperbole एंड Litotes, ये दो figure of speech हैं जो दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं, कभी-कभी एग्जाम में ऐसा भी आ जाता है कि Litotes के अपोजिट जो figure of speech है वो कौन सा figure of speech है, तो उसका जो आंसर होगा दोस्तों Hyperbole होगा, क्योंकि Hyperbole जो है एक ओवर स्टेटमेंट का figure of speech है और Litotes जो है दोस्तों वो अंडर स्टेटमेंट का figure of speech है। तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। याद रखना है आपको कि यदि एग्जाम में इस तरह से भी आता है कि Hyperbole का कौन सा figure of speech है अपोजिट, वो है Litotes. समझते हैं दोस्तों इसे कुछ एग्जाम्पल से। जब मैं आप लोगों के लिए आज ये प्रेजेंटेशन बना रहा था तो मुझे एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल Litotes का मिला। जब मैंने अपना फोन उठाया तो मुझे हिंदुस्तान टाइम्स से एक एग्जाम्पल मिला जो तेरह मिनट पहले ही मेरे फोन में आया था। तो मैंने देखा दोस्तों, don't think Ravi Shastri was unaware about Rohit Sharma situation. तो देखिए यहाँ पर ये पहली न्यूज जो है जो कि रोहित शर्मा के बारे में है कि Ravi Shastri was well aware of Rohit Sharma situation, लेकिन उसको उन्होंने निगेटिव स्टेटमेंट में इस्तेमाल करके दिखाया है। देखिए don't think Ravi Shastri was unaware, यहां पर निगेटिव वर्ड यूज हुआ, एक निगेटिव वर्ड यहां पर यूज हुआ, मिलकर इन्होंने क्या बनाया, पॉजिटिव मीनिंग बनाया। तो दोस्तों जो रवि शास्त्री थे वो रोहित शर्मा की सिचुएशन से वेल अवेयर थे। यदि मैं इसको दूसरे शब्दों में कहूं दोस्तों, Ravi Shastri was not unaware about Rohit Sharma situation. वो रोहित शर्मा की सिचुएशन से बहुत ही अच्छे से अवेयर थे, वो अनअवेयर नहीं थे। ठीक है, तो ये आपको एक एग्जाम्पल, परफेक्ट एग्जाम्पल मिल गया है Litotes figure of speech का। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों और एग्जाम्पल से समझते हैं। नॉट अनवेलकम, इसका मतलब है कि वेलकम। मैं आपको इसको सिचुएशन से समझा देता हूं। मान लो आपका एक दोस्त है, वो आपने पार्टी में इनवाइट किया, जब वो साथ में आया पार्टी में अपने दोस्तों के साथ आया जो कि इस पार्टी में इनवाइट नहीं थे, लेकिन जब आप उसे दरवाजे पर ही मिले, अपनी पार्टी के गेट पर ही मिले, सब लोगों को वेलकम कर रहे थे, तो उसने कहा कि मैं अपने साथ दो दोस्त और लेकर आया हूं। तो जब आप होस्ट थे तो आपने क्या उसको रिप्लाई किया दोस्तों? नॉट अनवेलकम, यानी कि आपका स्वागत है, ये अनवेलकम नहीं है, जब ले आए तो लेके आओ अंदर, ये इनका स्वागत है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है दोस्तों, she is not unlike her mother. देखिए यहाँ पर भी दो निगेटिव सेंटेंस का वर्ड्स का इस्तेमाल हुआ है, नॉट और अनलाइक, मतलब कि वो अपनी माँ की तरह ही है, वो बिल्कुल अपनी माँ की तरह ही है। Your apartment is not unclear, again यहाँ पर देखिए दो निगेटिव वर्ड्स का इस्तेमाल हुआ है जहां पर एक पॉजिटिव मीनिंग निकल के आ रहा है कि आपका अपार्टमेंट जो है वो बहुत ही क्लियर है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है दोस्तों, I am not a little surprised, it means I am greatly surprised, कि ऐसा कैसे हो गया। तो दोस्तों आप लोगों को ये Litotes figure of speech समझ में आया होगा। कब हम इस, इसका इस्तेमाल करते हैं कि जब हम किसी पॉजिटिव चीज को, पॉजिटिव मीनिंग की किसी भी चीज को एम्फेसाइज करना चाहें तो हम नेगेटिव वर्ड्स का इस्तेमाल करके Litotes figure of speech को इस्तेमाल करते हैं ताकि उस पॉजिटिव चीज को हम एम्फेसाइज भी कर सकें। ये था दोस्तों Litotes figure of speech. I hope आपको ये समझ में आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।